सो गाइज आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि हम लोग किस तरीके से एक डेटाबेस को बना सकते हैं और डेटाबेस के अंदर टेबल को कैसे बनाया जाता है। जब हम लोग डेटाबेस को बना लेंगे तो हम लोग किस तरीके से कनेक्ट करवाएंगे हमारा जो फॉर्म है उसके साथ, काफ़ी चीज़ें हैं। तो गाइज सबसे पहले मैं करूँगा क्या, इससे पिछले वाले वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि किस तरीके से हम लोग UI part create कर सकते हैं HTML के अंदर। मैंने उसका कोड एक्सप्लेन किया था, आपको मैंने बताया था sign up, login and home page का आप लोग किस तरीके से UI part create कर सकते हो, कोड को भी एक्सप्लेन किया था और आपका source code भी उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले पार्ट के अंदर प्रोवाइड किया गया है, जरूर चेकआउट करना। ऑलराइट, सो गाइज अब हम लोग करेंगे क्या, सबसे पहले एक काम करेंगे यार, हम लोग सिंपली यहाँ पे आके मैं सिंपली इस पे चलूँगा और ये जो मेरा प्रोजेक्ट इस पे चलूँगा, फॉर्म UI पे चलूँगा, ठीक है। और यहाँ पे मैं ये जो कंप्लीट कोड जो बेसिकली फॉर्म UI मतलब जो हमारा कंप्लीट स्टेटिक फॉर्मेट था, कंप्लीट स्टेटिक कोड था जो हम लोगों ने कल के वीडियो के अंदर देखा था, वो कंप्लीटली कंट्रोल C करता हूँ मैं। D के अंदर जहाँ पे मेरा जंप इंस्टॉल उसके अंदर आता हूँ, htdocs के अंदर चलता हूँ सिंपली, ठीक है। और मैं सिंपली कहाँ पे आता हूँ, यूट्यूब ऑपरेशन के अंदर चलता हूँ। ये सिंपली मैंने यूट्यूब फॉर्म ऑपरेशन नाम से मैंने एक डायरेक्टरी बना रखी है। ये डायरेक्टरी मैं ओपन करके सिंपली यहाँ पे Ctrl+V कर देता हूँ, मेरा सिंपली यहाँ पे ये पेस्ट हो चुका है, ठीक है, इस तरीके से। ऑलराइट गाइज, सो गाइज एक काम करेंगे, सबसे पहले ये जो HTML का है सिंपली है ना, इसका एक्सटेंशन HTML है बेसिकली। मैं करूँगा क्या, सबसे पहले मैं एक काम करूँगा, मैं सिंपली इसको ओपन विद कोड कर लूँगा, ठीक है। जैसे मैं ओपन विद कोड पे क्लिक करूँगा, मेरा विजुअल स्टूडियो कोड यहाँ पे ओपन हो जाएगा। सो गाइज आप लोग देख सकते हो मेरा विजुअल स्टूडियो कोड ओपन हो चुका है, ये यूट्यूब फॉर्म ऑपरेशन है इसके अंदर, ठीक है। मैं सबसे पहले करूँगा क्या, ये जो HTML है ना, इसका एक्सटेंशन है, उसको मुझे PHP के अंदर कन्वर्ट करना है। मैं सिंपली यहाँ पे जाऊँगा एंड मैं टर्मिनल पे क्लिक करूँगा, डायरेक्टली न्यू टर्मिनल पे मैं सिंपली क्लिक करूँगा, ठीक है। गाइज आप लोग देख सकते हो मेरा टर्मिनल ओपन हो चुका। मैं क्या करूँगा, CLS करूँगा, सब कुछ मतलब क्लीन कर दो। क्लीन गाइज आप लोग सिंपली CLS एक कमांड देते हो ना, तो आप लोग CLS का मतलब होता है क्लीन कर दो। अब गाइज करने को मैं सिंपली इसका एक्सटेंशन यहाँ पे राइट क्लिक करके रीनेम पे भी क्लिक करके मैं सिंपली इसका कर सकता हूँ। बट यार देखो बात कुछ ऐसी होती है, मैं आपको बता रहा हूँ कुछ एडवांस चीज़ें भी आप लोग को यहाँ पे कमांड भी सीखने को मिलेगी। आप लोग कमांड की हेल्प से इस तरीके से आप लोग इसको किस तरीके से चेंज कर सकते हो, वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो गाइज़ क्या करते हैं, सबसे पहले देखो बात कुछ ऐसी है, मैं सब कुछ क्लीन करके मैं रैन करूँगा इसके अंदर। इनफैक्ट मुझे यहाँ पे नहीं करना था, सॉरी। मैं यहाँ पे आके करूँगा, लिखूँगा रैन इस तरीके से, मतलब रैन क्या मतलब, रैन का मतलब है सिंपली रीनेम कर दो। ये जो होम नहीं, सिंपली पहले इंडेक्स को करते हैं, ठीक है। आप किसी को भी कर सकते हो, ऐसी बात नहीं। index.html नाम से सिंपली एक फाइल है। अब देखो यार मुझे बोल रहा है कि ये पाथ आप लोगों ने डाला, आप लोग नया नाम डालो। मैं सिंपली index.php लिखता हूँ, जैसे मैं इंटर मारूंगा तो ये जो PHP HTML दिखाई दे रहा है यहाँ पे PHP आ जाएगा। और ये आप लोग देख सकते हो मेरे सामने यहाँ पे कंप्लीटली PHP आ चुका है। मैं रन करूँगा, इसी के साथ साथ मेरा login.html इस तरीके से मैं डाल सकता हूँ, नया नाम मैं डाल सकता हूँ सिंपली लॉगिन, ठीक है, login dot simply PHP। तो मैं यहाँ पे सिंपली क्या डाल सकता हूँ, मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ गाइज login.php मुझे डालना पड़ेगा। तो login.php enter मारूंगा, ये देखो सिंपली login.php हो चुका है। Alright, same goes for home.html। तो home.html, obviously मुझे स्पेस नहीं देना है, home.html इस तरीके से। और रेन कर मैंने सिंपली home.html को किया, तो मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं ऐसा करूँगा home.php। Alright guys, आप लोग देख सकते हो home.php मेरे सामने यहाँ पे कम्प्लीटली आ चुका है और मैं सिंपली इसको एग्जिट कर सकता हूँ इस तरीके से और ये एग्जिट हो जाएगा मेरा टर्मिनल। आप लोग देख सकते हो यार इस तरीके से। अब देखो गाइज बात कुछ ऐसी है, सबसे पहले मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे ये जो index.php वाला कोड है, ये वही कोड है जो हमने कल की वीडियो के अंदर समझा था। बेसिकली इससे जस्ट पिछले वाले वीडियो के अंदर हम लोगों ने एक्सप्लेन किया था, ये वही कोड है, कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है। बस सिंपल सा रूल ये है कि index.html था पहले, अभी मैंने सिंपली यहाँ पे PHP कर दिया है। PHP अगर मुझे रन करना है तो PHP मुझे कहाँ पे रन करना है, PHP मुझे सिंपली मेरे ब्राउजर पे रन होगा, तो मैं कॉपी पाथ करता हूँ और मैं जल्दी से गूगल क्रोम यहाँ पे ओपन करता हूँ। Alright guys, Google Chrome open हो चुका है। मैं करूँगा क्या, यहाँ पे पेस्ट करूँगा इस तरीके से। htdocs को मुझे रिमूव करना है और मुझे यहाँ पे टाइप करना लोकल होस्ट, और जैसे मैं इंटर मारूंगा ना तो आप लोग देखोगे मेरे सामने आ रहा है this site can not be reached. Obviously मुझे कह रहा है कि आप लोग क्या कर रहे हो, local host refuse to connect, ये सिंपली कनेक्ट नहीं कर पा रहा है। रीज़न क्या है, हमारा जो जैम्प है उसके अंदर मैं इसको जैम्प को ओपन करता हूँ सबसे पहले। सो गाइस जैम्प को जैसे मैंने यहाँ पे इंस्टॉल किया, ऑब्वियसली इंस्टॉल नहीं सॉरी ओपन किया, तो मुझे यहाँ पे इस तरीके से एक डैशबोर्ड दिखाई देता है और मुझे मॉड्यूल्स दिखाई दे रहे हैं। अपाचे क्या है, एक सर्वर है, MySQL क्या है, एक डेटाबेस है। दोनों को मुझे यहाँ पे स्टार्ट करना पड़ेगा क्योंकि मुझे डेटाबेस भी क्रिएट करना है और मुझे यहाँ पे मेरी फाइल को रन भी करना है। तो आप लोग जैसे दोनों को स्टार्ट करोगे ना तो आपको पोर्ट्स, PID and इसका जो कलर होगा वो अलग हो जाएगा, तो मतलब आपका स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। ऐसा कुछ होता है तो आप लोग इसको सिंपली क्लोज कर सकते हो। और मैं सिंपली जैसे रिलोड वाले बटन पर जैसे क्लिक करूँगा, मेरे सामने यहाँ पे आ क्या चुका है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिखाई दे रहा है। परफेक्ट, मतलब मेरा सिंपली अभी index.php पे ये चल रहा है, ठीक है। अब गाइस बात कुछ ऐसी है कि मैं सबसे पहले करूँगा क्या, सबसे पहले मैं एक डेटाबेस बनाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक डेटाबेस बनाऊंगा। आप लोग एक नई टैब ओपन करें यार, और गाइस आप लोग यहाँ पे लिखें लोकल होस्ट सिंपली, ठीक है, /phpMyAdmin। आप लोग क्या लिखेंगे, phpMyAdmin, आप लोग इंटर मारें इस तरीके से। आपके सामने कुछ इस तरीके से डैशबोर्ड दिखाई देगा, phpMyAdmin का एक पैनल आपको दिखाई देगा, ठीक है। बेसिकली क्या है कि आप लोग लेफ्ट साइड के अंदर जो यहाँ पे आइटम्स देखोगे, इसमें आप लोग को दिखाएगा कि आप लोगों ने कितने डेटाबेस क्रिएट कर रखे हैं और आप लोग एक नया डेटाबेस भी बना सकते हो, ठीक है। बेसिकली यहाँ पे इस पर क्लिक करके, ठीक है। तो मैं जल्दी से करूँगा क्या यार, मैं एक नया डेटाबेस बनाऊंगा इस तरीके से। इस पर क्लिक करके मुझे बोलेगा कि यार ठीक है आप लोग अपने डेटाबेस का नाम डालो। तो मैं डेटाबेस, जो मेरे डेटाबेस ऑलरेडी है वो ये वाले डेटाबेस है, ठीक है। और मैं सिंपली एक नया डेटाबेस बनाऊंगा जिसका नाम मैं डालूंगा सिंपली यूट्यूब इस तरीके से और फॉर्म, यूट्यूब फॉर्म नाम से मैं सिंपली एक डेटाबेस बनाऊंगा, ठीक है। और ये जो यूट्यूब फॉर्म होगा ना, इसको मैं जैसे यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आप लोग देखोगे ऑल राइट गाइस, जैसे मैंने सिंपली क्रिएट किया डेटाबेस यूट्यूब, ये सिंपली क्रिएट हो चुका है। अब मुझे बोलेगा कि ठीक है यार, आप अपनी जो टेबल है उसका नाम डालो प्रॉपरली। तो मुझे यहाँ पे टेबल का नाम डालना, मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपली यूट्यूब टेबल इस तरीके से, ठीक है। आप लोग यूट्यूब फॉर्म टेबल लिख दो इस तरीके से। टेबल का नाम है सिंपली यूट्यूब, और ऑब्वियसली यार स्पेलिंग ठीक लिखनी है, यूट्यूब फॉर्म टेबल, ठीक है। और अब मुझे बोला है ठीक है आप लोगों ने नाम डाला, बट आप लोग एक काम और करो, नंबर ऑफ कॉलम्स भी डालो। नंबर ऑफ कॉलम्स क्या होंगे, ये वो कॉलम्स होंगे जो आप अपना डेटा इंसर्ट करवाओगे तो आप लोग को दिखाना कि क्या चीज़ कहाँ पे दिखानी है। देखो यूजर नेम के लिए simply 1, email, phone, password and confirm password. Basically obviously मुझे 5 है यहाँ पे, 5 मेरे सिंपली क्या है यहाँ पे इनपुट फील्ड्स हैं, ठीक है। सो गाइज मेरे 5 यहाँ पे इनपुट फील्ड्स हैं और ये 5 इनपुट फील्ड्स का डाटा तो यहाँ पे ऑब्वियसली जाएगा, तो मुझे यहाँ पे सिंपली 5 तो लिखना पड़ेगा, ठीक है। और गाइज मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें अभी इतना ही चीज़ नहीं है, हम लोग धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप सारे वीडियोस देखेंगे ना तो काफ़ी चीज़ें हम लोग ऐड करेंगे इसके अंदर। लाइक हमारी जो इमेज का भी एक सिंपली आएगा नीचे, और हमारा एक यूनिक आईडी भी होगा, हमारा एक स्टेटस भी होगा, हमारा एक टोकन नंबर भी जनरेट होगा, काफ़ी चीज़ें आएंगी, तो वो हम लोग बाद में ऐड करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, नंबर ऑफ कॉलम्स यहाँ पे सिंपली इस तरीके से ऐड कर सकते हैं। और मैं गाइज आपको बताता हूँ 5 तो मेरे सिंपली ये जो है ये है, ठीक है। बट एक मुझे यहाँ पे सिंपली और ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि आईडी हर एक यूजर की जो आईडी होगी वो सिंपली ऑटो इंक्रीमेंट होगी हर एक फील्ड के लिए। तो मैं 6 डाल देता हूँ एक बार, और मैं सिंपली गो पे क्लिक कर देता हूँ। लोडिंग हो रहा है और ये सिंपली आपका क्रिएट होने वाला है। आप लोग देख सकते हो क्रिएट हो चुका है। मुझे टेबल का नाम एंड मुझे यहाँ पे चीज़ दिखाई दे रहा है। सबसे पहले क्या आईडी, ऑलराइट, फिर user name, obviously user name ही है, और फिर आप लोग डालोगे अपना ईमेल, फिर ऑब्वियसली मुझे यहाँ पे डालना पड़ेगा फ़ोन नंबर, तो मैं यहाँ पे सिंपली फ़ोन नंबर डालूंगा, और फिर मेरा पासवर्ड ऑब्वियसली एंड सी पासवर्ड है, इस तरीके से, ठीक है। तो ये चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड कर ली हैं। आईडी का जो टाइप होगा वो इंटीजर होगा, क्योंकि आईडी के अंदर नंबर्स आएंगे 1 2 3 इस तरीके से, और इसकी जो लेंथ होगी वो 255 होगी, ठीक है। आप लोग थोड़ा स्क्रॉल करें, आपको यहाँ पे सिंपली जस्ट यहाँ पे दिखेगा ऑटो इंक्रीमेंट्स। आप लोग ऑटो इंक्रीमेंट्स को जो अनचेक है इसको चेक कर दें, मतलब ऑटो इंक्रीमेंट होता रहना चाहिए यार ये, ठीक है। तो यही था। अब मैं सिंपली यहाँ पे आता हूँ, यूजर के आगे जो इसका टाइप होगा वो सिंपली वेरिएबल कैरेक्टर, सभी का वेरिएबल कैरेक्टर होगा ऑब्वियसली, तो मैं सभी का यहाँ पे वेरिएबल कैरेक्टर कर लेता हूँ उस तरीके से, ठीक है। और राइट, सभी की लेंथ ये सेम होगी 255, ठीक है। बस इतना ही करना है। और आप लोग का सिंपली टेबल बन के रेडी है, टेबल के अंदर ये चीज़ें बन के रेडी है। सेव पे आप लोग सिंपली क्लिक करें और अब आप लोग देखोगे आपके सामने एक फॉर्म टेबल बन के रेडी है। आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है सिंपली इसका। आप लोग ब्राउजर पे क्लिक करें और ID, user, email, phone, C password, password वगैरह मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जो फील्ड्स और हैं, यूनिक ID वगैरह, इमेज, टोकन्स, ये सारी चीज़ें मुझे बाद में ऐड करनी है, मैं बाद में ऐड कर दूंगा। अभी के लिए मुझे सिंपल सा था कि आप लोग को समझ में आ जाए मैंने किया क्या है। कुछ नहीं किया मैंने, एक बेसिकली लोकल होस्ट PHP my admin लिखा तो मेरे सामने क्या आया, ये डैशबोर्ड ओपन हुआ, ठीक है। मैंने सिंपली न्यू पे क्लिक करके एक डेटाबेस बनाया और डेटाबेस का नाम मैंने डाला यूट्यूब फॉर्म। जैसे मैंने सिंपली सेव वाले बटन पे क्लिक किया तो मुझे बोला कि टेबल भी बनाओ, मैंने टेबल बनाया, टेबल का नाम ये वाला है, ठीक है। उसके अंदर मैंने कुछ वैल्यू सेट कर दी लाइक आईडी, यूज़र। अब यार बात कुछ ऐसी है, जैसे यूज़र नेम यहाँ पे कुछ लिखेगा तो वो यूज़र नेम इसके जस्ट नीचे आएगा, ईमेल लिखेगा तो ईमेल इसके जस्ट नीचे आएगी। इस तरीके से ऑटो इंक्रीमेंट्स यहाँ पे फील्ड्स ऐड होती रहेंगी और मुझे चीज़ें यहाँ पे शो होती रहेंगी, ठीक है, ये है। और गाइस अब देखो बात कुछ ऐसी है कि ये मेरा एक डेटाबेस है यूट्यूब फॉर्म नाम से और ये मेरा सिंपली एक फॉर्म है, ठीक है। बट मैं कनेक्ट कैसे कराऊं, ये जो मेरा फॉर्म है इसको मुझे ऑब्वियसली कनेक्ट तो करवाना पड़ेगा ना इससे, ताकि मैं सिंपली यहाँ पे डेटा इंसर्ट करवा सकूँ यार, ठीक है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे काम करना पड़ेगा। काम सिंपली है वो, मैं यहाँ पे चलता हूँ, एक नई डायरेक्टरी क्रिएट करता हूँ, ऑब्वियसली उसके अंदर बैक एंड का कोड रहेगा तो PHP में डालता हूँ और PHP के अंदर मैं सिंपली एक नई फाइल बनाता हूँ config.php नाम से। आप लोग connection.php नाम से बना सकते हो। मैं एक config.php नाम से एक फाइल बना लेता हूँ इस तरीके से। ये मेरी फाइल बनके रेडी है। थोड़ा जूम करता हूँ आप लोग के लिए कोड को और मैं यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ PHP open and PHP close इस तरीके से। अब गाइज मैं बताऊँ अगर आपको तो आपको इसके अंदर क्या डालना है, आपको इसके अंदर डालना है सबसे पहले सर्वर। अब सर्वर क्या है, सर्वर ऑब्वियसली हम लोग लोकल होस्ट यूज़ कर रहे हैं तो आप लोग डालोगे लोकल होस्ट इस तरीके से, ठीक है। और आप लोग फिर क्या डालोगे, यूज़र नेम। अब ये यूज़र नेम क्या है मैं आपको बताऊंगा, थोड़ी देर रुको। आप लोग यहाँ पे सिंपली पासवर्ड भी एक बार आप लोग छोड़ें, स्किप करें, ठीक है। आप लोग डेटाबेस का नाम इंसर्ट करें। डेटाबेस का नाम क्या है आपका, आपका डेटाबेस का नाम है सिंपली जो भी आपने डेटाबेस जिस नाम से क्रिएट किया वो नाम डालें, यूट्यूब फॉर्म। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा यूट्यूब फॉर्म इस तरीके से, ठीक है। तो मैंने यूट्यूब फॉर्म लिख दिया, यूट्यूब फॉर्म। और गाइज यूजर के अंदर क्या आएगा, पासवर्ड के अंदर क्या आएगा, मैं आपको बताऊं। देखो सिंपली आप लोग को क्या करना है, इस पर चलना है, जहां पे भी आपका जैम्प इंस्टॉल है वहां पे आप लोग आओ, जैम्प के अंदर आप लोग आओ। अब आप लोग को सिंपली चलना है PHP my admin के अंदर आपको चलना है। PHP my admin नाम से आपके पास एक डायरेक्टरी है, उस पर आप लोग जाओगे और आप लोग सिंपली एक फाइल मिलेगी आपको config.inc नाम से, ठीक है। ये वाली फाइल ऑब्वियसली 3 KB की फाइल है, इस पर आप लोग को आना है और आप लोग सिंपली क्या करें, आप लोग इस पर आएँ और आप लोग सिंपली ओपन विद क्या करें, इसको नोट पैड कर लें इस तरीके से। अब जैसे यार मैंने नोट पैड किया, ये देखो मेरे सामने इसका कोड ओपन हो चुका है। इसके अंदर सारी चीज़ें दी गई हैं जो आप लोग डेटाबेस के साथ कनेक्ट करना चाहते हो। बेसिकली मुझे देखो यहाँ पे अगर मैं यूज़र नेम दिखाऊँ तो आप लोग इस वाले लाइन के अंदर देखो यूज़र मुझे बाय डिफॉल्ट क्या मिल रहा है, रूट मिल रहा है। अगर आपको चेंज करना है आप चेंज कर सकते हो, अगर आपको पासवर्ड सेट करना है तो आप लोग पासवर्ड सेट कर सकते हो। मुझे नहीं करना है फिलहाल, क्योंकि मैं ही इस इसका ओनर हूँ, मैं इसके अंदर देखूंगा, इस मशीन के अंदर आपको चीज़ें दिखानी है बना के, तो ये है। तो मैं इसमें नहीं चेंजमेंट करना चाहता, अगर आप लोग चेंज करना चाहते हो आप लोग सिंपली चेंज कर सकते हो, ठीक है। अब गाइज मैं अगर आपको बताऊं तो गाइज बात कुछ ऐसी है, रूट और पासवर्ड, ठीक है। तो गाइज मुझे यूजर नेम रूट डालना पड़ेगा, पासवर्ड मुझे एम्प्टी रखना है। तो मैं चलता हूँ कोड के अंदर और मुझे यहाँ पे डालना पड़ेगा रूट इस तरीके से, और राइट रूट डालना था, ऑल राइट। और मैं यहाँ पे सिंपली डालूंगा मेरा एम्प्टी, क्योंकि मुझे कुछ चाहिए नहीं, पासवर्ड मेरा ब्लैंक है। अब गाइज अगर आप लोग इतनी चीज़ें यहाँ पे लिख दीजिए तो सर्वर आपने लोकल होस्ट यूज़ किया, यूज़र नेम आपका रूट है, पासवर्ड आपका एम्प्टी है, कुछ नहीं है। आप लोग डेटाबेस नाम आप लोग सिंपली यूट्यूब फॉर्म डालोगे, ठीक है, ऑलराइट। तो गाइस सबसे पहले अगर ऐसा करते हो तो मेरे पास एक PHP के अंदर इनबिल्ट function होता है जो कनेक्ट करवाएगा, उसका नाम ही होता है सिंपली mysqli_connect, ठीक है। इसके अंदर क्या आएगा, इसके अंदर एक सर्वर आएगा, इसके अंदर एक यूज़र आएगा, इसके अंदर आपका एक पासवर्ड आएगा और इसके बाद में आपका डेटाबेस का नाम आएगा, ठीक है। ये चीज़ें आएंगी। तो ये क्या है, ये सिंपली एज ए आर्ग्यूमेंट मैंने इसके अंदर चीज़ें डाली हैं, server, user name, password, database name, ये मुझे चीज़ें इसके अंदर पास करनी पड़ेंगी, ठीक है। इक्वल्स टू मैं सिंपली इसकी वैल्यू को एक अलग वेरिएबल में स्टोर कर देता हूँ कनेक्ट नाम से, जो मेरा वेरिएबल होगा ये होगा, ठीक है। ऑलराइट गाइस, अब मैं सिंपली क्या करता हूँ, थोड़ा कम जूम करके मैं एक काम करता हूँ, मैं ऐसा एक if else statement use करता हूँ। अगर not dollar underscore connect, not dollar connect यार, not underscore, not dollar connect, अगर ये कनेक्ट नहीं होता है, इसका सिंपली ऑपरेटर लगा रखा मैंने नोट वाला, आप लोग देख सकते हो। अगर ये कनेक्ट नहीं होता है तो आप लोग एको करो mysqli underscore connect and आपकी जो भी कनेक्ट के टाइम पे जो एरर आ रही है वो, ठीक है। इसका मतलब सिंपली ये है कि अगर कनेक्ट नहीं हुआ तो जो एरर है मुझे एको कर दो, मतलब प्रिंट कर दो यार, ठीक है। अब मैं सिंपली एल्स करूँगा, अगर कनेक्ट होता है तब आप लोग सिंपली क्या करोगे, मैं PHP को क्लोज करूँगा, PHP को ओपन करूँगा इस तरीके से, और मैं यहाँ पे लिखूँगा स्क्रिप्ट इस तरीके से। ऑलराइट गाइज, स्क्रिप्ट मुझे करना पड़ेगा, मुझे अलर्ट करवाना पड़ेगा। क्या अलर्ट करवाना पड़ेगा कि कनेक्टेड हो चुका है, इस तरीके से आपका जो डेटाबेस और वो फॉर्म है वो सिंपली कनेक्टेड हो चुके हैं, ठीक है। अब हम लोग करेंगे क्या, अब लोग सिंपली एक index.php ये जो फाइल है इस पर हम लोग चलेंगे और एक काम करेंगे। ऑब्वियसली ये मुझे स्क्रिप्ट क्यों मिल रहा है, इसको मुझे हटाना पड़ेगा, ये ऐसे ही है। अब देखो इसके जगह मैं सिंपली क्या करूँगा, PHP open लिखूंगा और PHP close करूँगा, ठीक है। मैं इंक्लूड करूँगा, क्या मैं इंक्लूड करूँगा, ये जो config.php नाम से फाइल है वो ऑब्वियसली PHP directory है उसके अंदर है, ठीक है। तो मैं लिखूंगा PHP एक डायरेक्टरी है उसके अंदर एक config.php नाम से फाइल है, उसको आप लोग इंक्लूड कर दें, मतलब शामिल कर दें किसके अंदर, ये जो index.php वाली फाइल है इसके अंदर, ताकि मुझे दिखाएं कि मेरा कनेक्ट हुआ है या कनेक्ट नहीं हुआ। अगर कनेक्ट हुआ तो मुझे यहाँ पे दिखाई देगा कनेक्टेड, अगर नहीं हुआ तो मुझे ये चीज़ दिखाई देगी। चलो ट्राई करते हैं, यहाँ पे हम लोग सिंपली चलते हैं, इसको हम लोग रिफ्रेश करते हैं। मैं सिंपली इसको रिफ्रेश करूँगा, यहाँ पे आ गया तो आप लोग देखोगे। और गाइस आप लोग देख सकते हो मेरे पास यहाँ पे कनेक्टेड लिख के आ चुका है। जैसे मैं सिंपली ओके पे क्लिक करूँगा तो मेरा पेज यहाँ पे प्रॉपरली ओपन हो चुका है, ठीक है। मतलब हमने आज के इस वीडियो में क्या देखा, आज के इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हम लोगों ने देखी। हम लोगों ने सबसे पहले तो जो हमारा जो स्टैटिक जो कोड था उसको हम लोगों ने कहाँ पे रन किया, हम लोगों ने htdocs basically जो हमारा, मैं आपको दिखाऊं, ये जो htdocs था उसके अंदर हम लोगों ने लिखा, आप लोगों को दिखाऊं मैं अगर htdocs के अंदर मैं सिंपली चलता हूँ यहाँ पे जैम के अंदर, htdocs के अंदर हम लोगों ने जो हमारे PHP YouTube एक नया फोल्डर बना के यूट्यूब फॉर्म ऑपरेशन, इसके अंदर ये जो कोड था मैंने सिंपली कंप्लीटली कॉपी किया और हमने क्या किया, कमांड की हेल्प से, बेसिकली टर्मिनल की हेल्प से हम लोगों ने क्या किया, इसका जो HTML में जो इसका एक्सटेंशन था वो हम लोगों ने PHP के अंदर कन्वर्ट किया, ठीक है, ताकि हम लोग PHP को रन करवा सकें। हम लोगों ने सिंपली क्या किया, अपाचे को ऑन किया एंड हम लोगों ने MySQL को ऑन किया जंप के अंदर चल के, ठीक है। और फिर हम लोगों ने क्या किया, फिर हम लोगों ने एक डेटाबेस बनाया, डेटाबेस का नाम हमने डाला यूट्यूब फॉर्म, ठीक है। उसके बाद में हम लोगों ने टेबल बनाई, उसके अंदर कुछ वैल्यू सेट की और जो हमने डेटाबेस बनाया उसको बेसिकली हमने कनेक्ट करवाया ये जो हमारा फॉर्म है उससे, और उसका जो कोड था हम लोगों ने एक नई फाइल बनाई PHP directory के अंदर और config.php नाम से हमने फाइल बनाई। ये सिंपली उसका कोड है कनेक्ट करवाने का। ऑब्वियसली आपको वीडियो काफ़ी क्लियर हो गया होगा, नहीं क्लियर हुआ है तो इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी होगी आपकी तो मुझे ज़रूर कमेंट करना, आपको रिप्लाई प्रॉपरली मिल जाएगा, ठीक है। और गाइज अगर आपको सिंपली इसका सोर्स कोड चाहिए तो आप लोग इस डिस्क्रिप्शन वाले पार्ट के अंदर आप लोग देख सकते हो, आपको सिंपली इसका कोड मिल भी जाएगा, ठीक है। आप लोगों को कोई टेंशन वाले नहीं लेनी है सिंपली, ठीक है। अगर कोई भी इसके रिगार्डिंग क्वेरी तो मुझे ज़रूर कमेंट करना है यार। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग इस पर प्रैक्टिस करो। So guys that's end of video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you guys so much, take care, bye bye.